नमस्कार। इंग्लैंड में विधि निर्माण प्रक्रिया, इंग्लैंड में कानून निर्माण प्रक्रिया के ऊपर अपन चर्चा कर रहे थे। इसका जो प्रथम लेक्चर था, वीडियो था, उसमें अपन ने किस प्रकार सदन में विधेयक रखे जाते हैं, कितने प्रकार के विधेयक होते हैं और किन किन चरणों से उस विधेयक को कानून बनने के लिए गुजरना होता है, इसके ऊपर अपन ने चर्चा की। एक सदन से पारित होने के बाद वह विधेयक दूसरे सदन में जाता है और दूसरे सदन में भी वही प्रोसेस अपनाई जाती है, वही तीनों चरण अपनाए जाते हैं और यदि वह सदन भी पारित कर दे तो वह राजा के पास जाएगा विधेयक और राजा के हस्ताक्षर उसकी सहमति से वह अधिनियम या कानून का रूप ले लेता है। लेकिन अब देखिए आगे की जो स्थिति है कि यदि मान लीजिए दोनों सदनों में मतभेद हो, जो वहाँ के इंग्लैंड की संसद के दो सदन है, कॉमन सभा और लॉर्ड सभा, यदि उनमें दोनों में किसी विधेयक को लेकर विवाद हो जाए, विषय वस्तु को लेकर विवाद हो जाए, तो उस संबंध में फिर क्या स्थिति रहेगी, इसके ऊपर अपन आगे आज चर्चा करेंगे। दोनों सदनों में यदि किसी विधेयक को लेकर देखें मतभेद उत्पन्न हो जाता है, तब क्या स्थिति होती है? देखिए, यदि पहले सदन से पारित होकर दूसरे सदन में ये विधेयक पहुँचता है और दूसरा सदन उस विधेयक में संशोधन का कोई सुझाव दे कि कोई नई चीज जोड़नी है या जो धारा उसमें है उसको क्या करना है, हटाना है, तो वह विधेयक क्या करेंगे कि विधेयक को पुनः प्रारंभ करने वाले सदन में भेज दिया जाता है, यानी जिस सदन से वह पारित होकर आया है उसी सदन में वापस भेज दिया जाता है। अब जो प्रारंभ करने वाला विधेयक, प्रारंभ करने वाला जो सदन है, यदि उन संशोधनों को क्या कर लेता है, स्वीकार कर लेता है, वह अपनी सहमति उनके ऊपर दे देता है, तो वह विधेयक अपन क्या करेंगे, उसको राजा के पास हस्ताक्षर के लिए भेज दिया जाता है और राजा के हस्ताक्षर के बाद वह विधेयक क्या बन जाएगा, कानून बन जाएगा। ये स्थिति तब हो सकती है जब दोनों जो सदन है वो संशोधनों पर या फिर विधेयक जिस प्रारूप में था उसके ऊपर दोनों सदन क्या है, सहमत है, तो वह विधेयक राजा के पास चला जाता है और राजा के हस्ताक्षर के बाद क्या बन जाता है, कानून। पर यदि देखिए दूसरी स्थिति क्या है, यदि लार्ड सभा में, लॉर्ड सभा में पहले प्रस्तावित हुआ वह विधेयक और कॉमन सभा उसको क्या कर दे, अस्वीकार कर दे, तो वह विधेयक वहीं क्या हो जाएगा, समाप्त हो जाएगा। ये बहुत ही महत्वपूर्ण बात है कि यदि विधेयक सबसे पहले लोकसभा में रखा गया, लोकसभा में उसके तीन वाचन हुए, समिति स्तर भी हुआ, रिपोर्ट अवस्था में भी वह पहुंचा, तृतीय वाचन भी हुआ, और उसके बाद यदि वह कॉमन सभा में जाता है, कॉमन सभा यदि उस विधेयक को अस्वीकार कर दे तो वह विधेयक क्या हो जाता है, समाप्त हो जाता है। तीसरी स्थिति देखिए क्या है कि यदि विधेयक कॉमन सभा में प्रस्तावित हुआ है, पहले जो विधेयक है वो कॉमन सभा में रखा गया और लोकसभा यदि उसमें कोई ऐसे संशोधन करती है जो कॉमन सभा को स्वीकार नहीं है, यानी कॉमन सभा उन संशोधनों को क्या नहीं करती, स्वीकार नहीं करती, तो कॉमन सभा क्या करेगी, लगातार दो सत्रों में पारित कर देगी उसको और दो वर्ष जो सत्र है उनमें पारित करने के दौरान उस विधेयक में लगभग, क्योंकि वर्ष में एक बार अधिवेशन होता है, एक बार सत्र होता है संसद का तो उनमें यदि एक वर्ष का समय व्यतीत हो जाए तो विधेयक दोनों सदनों द्वारा पारित समझा जाएगा। यानी इसका मतलब ये हुआ कि लोकसभा है एक साधारण विधेयक को केवल एक वर्ष के लिए रोके रख सकती है। वो ज़्यादा से ज़्यादा इसमें देरी कर सकती है, एक वर्ष की विलंब कर सकती है, लेकिन अंतिम जो शक्ति है साधारण विधेयक के संबंध में वो किसको प्राप्त है? कॉमन सभा को प्राप्त है। लोकसभा किसी भी साधारण विधेयक के लिए केवल एक वर्ष के लिए रोके रख सकती है। यहाँ पर अपन ने देखा कि यदि लोकसभा के जो विधेयक है उसको कॉमन सभा स्वीकार कर दे तो विधेयक समाप्त हो जाता है और यहाँ ज़्यादा से ज़्यादा लोकसभा किसी भी विधेयक को एक वर्ष के लिए रोके रख सकती है। तो अंतिम रूप से जो शक्ति है वो किसके पास है? कॉमन सभा के पास है। ये अपन ने देखा था साधारण विधेयक के संबंध में। अपन अब देखते हैं धन विधेयक के संबंध में जो वित्त विधेयक होते हैं उनके संबंध में क्या प्रक्रिया है। शुरू में अपन ने पढ़ा था कि जो सरकारी विधेयक होते हैं, सार्वजनिक जो विधेयक होते हैं, वो दो प्रकार के होते हैं, साधारण विधेयक और धन विधेयक। तो धन विधेयक वो होते हैं जिनमें करारोपण है, ऋण लेना है, ऋण घटाना है, बढ़ाना है, यदि वहाँ की निधि से, देश की निधि से कोई धन निकालना है तो इससे संबंधित यानी धन से संबंधित जो विधेयक होता है, जिसमें धन से संबंधित कोई प्रावधान हो, वह विधेयक क्या कहलाता है? धन विधेयक। अब देखिए कॉमन सभा और लोकसभा में धन विधेयक के संबंध में क्या स्थिति है। सबसे पहली बात, धन विधेयक का निर्माण वित्त मंत्री करता है। कौन करता है? वित्त मंत्री अपने वित्त मंत्रालय की सहायता से तैयार करता है और वित्त मंत्री ही सदन में इस विधेयक को पेश करता है। यानी साधारण सदस्य, जिसको अपन निजी सदस्य के विधेयक बोलते हैं, साधारण जो सदस्य होते हैं संसद के, वो धन विधेयक को या वित्त विधेयक को सदन में नहीं रख सकते, सिर्फ़ वित्त मंत्री ही इस विधेयक को पेश करता है। और सबसे महत्वपूर्ण जो बात है वो ये है कि जो धन विधेयक या वित्त विधेयक है, ये केवल कॉमन सभा में सर्वप्रथम कहाँ रखे जा सकते हैं, इनकी जो शुरुआत है, प्रस्तुतिकरण है, वो कहाँ हो सकता है? कॉमन सभा में। तो इसका अर्थ ये हुआ कि धन विधेयक लोकसभा में प्रस्तावित नहीं किए जा सकते, शुरुआत उनकी कॉमन सभा से ही हो सकती है। कॉमन सभा के स्पीकर के पास जो अध्यक्ष होता है उसके पास एक और महत्वपूर्ण शक्ति है, कोई विधेयक वित्त विधेयक है या नहीं, इसका निर्धारण या किसी विधेयक को इसका प्रमाण देना, प्रमाणीकृत करना, ये भी किसके पास शक्ति है? कॉमन सभा के अध्यक्ष के पास। कॉमन सभा का स्पीकर ही ये तय करता है कि कौन सा विधेयक वित्त विधेयक है या नहीं। एक और जो धन विधेयक के संबंध में साधारण विधेयक से अलग जो प्रक्रिया है, दूसरे वाचन के बाद अपन ने साधारण विधेयक में देखा था, अपन ने देखा था कि दूसरे वाचन के बाद या तो प्रवर समिति को सौंपा जाता है, विधेयक विवादास्पद है या फिर ऐसा ज़रूरी है नहीं, सदन की किसी स्थायी समिति को सौंपा जाता है जिसमें पक्ष और विपक्ष दोनों के सदस्य होते हैं। लेकिन वित्त विधेयक के संबंध में या धन विधेयक के संबंध में ये प्रक्रिया नहीं अपनाई जाती। संपूर्ण सदन की समिति को चर्चा के लिए रखा जाता है। संपूर्ण सदन की समिति का यही अर्थ है कि पूरा सदन उसके ऊपर चर्चा करता है, वित्त विधेयक के ऊपर, धन विधेयक के ऊपर। इसको किसी स्थायी समिति या प्रवर समिति को नहीं भेजा जाता। फिर देखिए, यदि कॉमन सभा से वह विधेयक पारित हो गया है तो लोकसभा उसको केवल एक महीने रोके रख सकती है। अब लोकसभा एक महीने रोके रख सकती है, उसके बाद भी यदि लोकसभा उसको पारित नहीं करती है तो वह उसी प्रारूप में, जिस प्रारूप में कॉमन सभा ने उसको पारित किया था, उसी प्रारूप में वो पारित हुआ माना जाएगा। यहाँ पर एक ये भी है कि लोकसभा कुछ ऐसे संशोधन के सुझाव दे जो कॉमन सभा को अस्वीकार्य भी हो सकते हैं या कॉमन सभा उसको स्वीकार भी कर सकती है और स्वीकार नहीं भी करें, लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा वित्त विधेयक को लोकसभा एक महीने के लिए रोके रख सकती है। तो धन विधेयक के संबंध में लोकसभा किसी विधेयक में एक महीने की देरी या विलंब कर सकती है और साधारण विधेयक के लिए वह एक वर्ष की देरी कर सकती है। अंतिम रूप से जो शक्ति है वो किसके पास है? कॉमन सभा के पास है। अन्य जो प्रक्रिया है कि वित्त विधेयक को सम्राट स्वीकृति देता ही है। अमूमन परंपरा के अनुसार वित्त विधेयक के संबंध में न वह विलंब करता है, न किसी प्रकार की देरी करता है और सम्राट अपनी स्वीकृति देता ही है। तो इस प्रकार धन विधेयक के संबंध में साधारण विधेयकों से अलग प्रक्रिया अपनाई जाती है। उसके बाद में देखिए, निजी सदस्यों के विधेयक जो है, सार्वजनिक जो विधेयक होते हैं जिनमें निजी सदस्य यानी कॉमन सभा और लोकसभा के सदस्य जो है, संसद के जो सदस्य हैं, उनके द्वारा जिन सार्वजनिक विधेयकों को संसद के साधारण सदस्य प्रस्तुत करते हैं वो क्या कहलाते हैं? निजी सदस्यों के विधेयक कहलाते हैं। मंत्री इनको प्रस्तुत नहीं करते, महत्वपूर्ण बात। दूसरी चीज, धन विधेयक नहीं प्रस्तुत कर सकते, अन्य विषयों से संबंधित विधेयक ये रख सकते हैं, चाहे लोकसभा में भी रख सकते हैं और कॉमन सभा में भी रख सकते हैं, लेकिन धन विधेयक को छोड़कर। और मंत्री, क्योंकि अपन ने देखा था कि वित्त मंत्री जो है उसी के द्वारा वित्त विधेयक या धन विधेयक सदन में रखा जाता है। अब देखिए, निजी सदस्यों के जो विधेयक है, साधारण सदस्यों के जो विधेयक है, इनको अपने विधेयकों की जो सामान्य रूपरेखा है वो सत्र शुरू होने से पहले ही सदन के अध्यक्ष को भेजनी होती है। यानी ये अचानक से विधेयक को नहीं रख सकते कि प्रथम वाचन शुरू कर दिया जाए, प्रस्तुतिकरण शुरू कर दिया जाए। अपने विधेयक की जो रूपरेखा है वो पहले से ही अध्यक्ष को भेजनी होती है और अध्यक्ष उसका एक निश्चित समय तय करता है कि इस दिन इसको रखा जाएगा। और अमूमन जो वहाँ पर है निजी सदस्यों के विधेयक केवल शुक्रवार को ही प्रस्तुत किए जाते हैं, फ्राइडे को ही वह रखे जाते हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि निजी सदस्यों के जो विधेयक है, साधारण सदस्यों के जो विधेयक है, उनके लिए सदन में बहुत ही कम समय मिलता है, क्योंकि वो केवल सप्ताह में एक दिन है जहां वो विधेयक जो है वो रखे जा सकते हैं। निजी सदस्यों के विधेयकों के लिए संसद में बहुत कम समय मिलता है।
ये यही कारण है क्योंकि सप्ताह में एक बार रखा जाता है। अब देखिए, असार्वजनिक विधेयक या निजी विधेयक, अपन ने शुरुआत में जो विधेयक के दो प्रकार पढ़े थे, एक सार्वजनिक विधेयक और एक असार्वजनिक विधेयक। सार्वजनिक जो विधेयक होता है वो संपूर्ण राष्ट्र से संबंधित होता है और असार्वजनिक या निजी विधेयक है, ये देखिए किस प्रकार के होते हैं, ये किसी समुदाय, संस्था विशेष से संबंधित होता है और वही संस्था या समुदाय या व्यक्ति के द्वारा सदन में प्रस्तुत किया जाता है। ये इंग्लैंड में एक बहुत ही महत्वपूर्ण व्यवस्था है। अपने यहाँ पर भी संसदीय व्यवस्था है, भारत में इंग्लैंड की संसदीय व्यवस्था का अनुकरण अपन ने किया, लेकिन अपने यहाँ पर नहीं है कि देश का कोई आम नागरिक सदन में उस विधेयक को रख सके, किसी विधेयक को। इसमें देखिए क्या करते हैं कि कुछ व्यक्ति या संस्था विधेयक तैयार कर याचिका के रूप में, याचिका यानी प्रार्थना के रूप में, एक रिट के रूप में ये सार्वजनिक विधेयकों का कोई अलग कार्यालय बना होता है और उस कार्यालय में ये क्या करते हैं, जमा करवा देते हैं। विधेयक का प्रारूप प्रार्थना पत्र के रूप में तो जमा कराते ही हैं, साथ ही उतनी धनराशि भी ये साथ में जमा करवाते हैं जितनी उस विधेयक के निर्माण में व्यय होने की, खर्च होने की क्या होती है, संभावना होती है कि इतना पैसा इसके निर्माण में व्यय होगा तो उतनी धनराशि उनके द्वारा उस कार्यालय में जमा करवा दी जाती है। अब विधेयक का जो कार्यालय है प्रस्तुत होने के बाद क्या करेगा, उस पर परीक्षक जो विधेयक कार्यालय में होते हैं वो उसके ऊपर चर्चा करते हैं और यदि उनको लगता है कि ये विधेयक प्रस्तुत करने में सारी औपचारिकताएँ पूरी की गई हैं या विधेयक सारी औपचारिकताएँ जो है वो पूरी हो कर रहा है तो उसे गजट में प्रकाशित कर दिया जाता है, सरकारी गजट में नोटिफिकेशन में कि ये विधेयक लाया जाएगा। उसके बाद में देखिए, ये जो असार्वजनिक विधेयक है या निजी विधेयक है, ये सदन, किसी भी सदन में, चाहे लोकसभा हो या कॉमन सभा, दोनों में से किसी में भी प्रस्तुत किया जा सकता है। अब इनके बाद जो इसके प्रथम, दूसरा और जो तृतीय वाचन होता है, प्रथम वाचन एकमात्र एक औपचारिकता सी होती है, क्योंकि अपन ने देखा कि जो निजी विधेयकों का कार्यालय है वो पहले से ही इसकी क्या कर चुका होता है, जाँच कर चुका होता है परीक्षकों के माध्यम से। तो प्रथम वाचन के दौरान तो केवल सदन के पटल पर रख दिया जाता है इसको, ताकि जो सदन के सदस्य हैं उनको ऐसी सूचना मिल जाए कि ऐसा कोई विधेयक सदन में लाया जा रहा है। दूसरा जो वाचन है उसमें विधेयक पर काफी बहस होती है, चर्चा होती है और उस बहस या चर्चा होने के बाद यदि संपूर्ण सदन उस विधेयक पर क्या है, सहमत है, तो उस विधेयक को निर्विरोध विधेयकों की सहमति को भेजा जाता है। निर्विरोध विधेयकों की सहमति अलग होती है, समिति जो होती है वो अलग होती है कि इस विधेयक का किसी प्रकार का विरोध नहीं किया जा रहा, और यदि संपूर्ण सदन सहमत नहीं है तो फिर किसी अन्य समिति को चर्चा के लिए, उसके प्रावधानों पर विस्तार से चर्चा करने के लिए उसको भेज दिया जाता है। वह समिति क्या करेगी, देखिए एक तरीके से न्यायिक जाँच करती है विधेयक की। साधारण विधेयकों के संबंध में या सार्वजनिक विधेयकों के संबंध में ऐसी प्रक्रियाएँ नहीं होती।
न्यायिक जाँच करती है और उस विधेयक से संबंधित जितने भी पक्ष हैं, उनको बुलाती है, उनसे सारी चर्चा करती है, उनसे पूछताछ करती है प्रश्नों के माध्यम से और फिर एक रिपोर्ट तैयार करती है कि वास्तव में उन विधेयक से उन पक्षों को कितना लाभ होने वाला है, कितनी क्या हानि होने वाली है, क्या कितना पक्ष में, विपक्ष में, ऐसी एक रिपोर्ट तैयार करके वो सदन को देती है, सदन को भेज देती है। अब सदन देखिए क्या करेगा, यदि उसमें ज़रूरी हुआ, आवश्यक हुआ तो संशोधन करेगा और संशोधन करके उसको क्या दे देगा, अंतिम रूप दे दिया जाएगा। अंतिम रूप देकर तृतीय वाचन होता है और तृतीय वाचन में जैसा कि अपने को पता ही है कि सिर्फ़ जो शाब्दिक कमियाँ होती है वो पूरी की जाती है। तीसरे वाचन में किसी प्रकार का कोई संशोधन नहीं किया जाता। यहाँ पर जैसे ये पारित होता है, जिस सदन में ये रखा गया था वहाँ पर पारित होने के बाद इसको दूसरे सदन में भेज दिया जाता है और दूसरे सदन में भी यदि ये पारित हो जाता है तो अंतिम रूप से सम्राट की स्वीकृति के बाद ये क्या बन जाता है, कानून बन जाता है। तो इस प्रकार इंग्लैंड में विधि निर्माण की प्रक्रिया है, वो दो प्रकार के जो महत्वपूर्ण विधेयक है, सार्वजनिक और असार्वजनिक, उनके संबंध में अपनाई जाती है। धन्यवाद।